आधा किलो हरे आंवला लेंगे और फिर उनको हमें कुकर में कुक करना है। तो आंवले अच्छे से वॉश करके कुकर में डाल देंगे, साथ में डालेंगे एक कटोरी पानी और फिर हाई फ्लेम पर एक विसल आने के बाद फ्लेम लो कर देंगे और जब फिर से लो फ्लेम पर एक विसल आ जाएगा तो कुकर बंद कर देंगे। दस मिनट बाद कुकर खोल लीजिए। ये देखिए आंवला इस तरह से कुक हो जाएगा, बिल्कुल सॉफ्ट हो जाता है, अपने आप ही कुछ कुछ खुल भी जाते हैं। तो मैं ये प्लेट में निकाल ले रही हूँ सारे कुक किए हुए आंवला। गुठली के साथ ही हैं, जब ये कुक हो जाते हैं तो बहुत इजीली अपने आप ही खुल जाते हैं। तो इनको खोलकर फिर मैं सभी आंवले में से गुठली अलग कर लूँगी। देखिए दिखाती हूँ मैं आपको, इस तरह से इनमें से हम सारे आंवला से गुठली निकाल लेंगे। दोस्तों हमारी जो किचन है ना, वो पूरे घर का पावर हाउस है। तो जो भी होम मेकर है, जो भी किचन में खाना बना रहा है पूरी फैमिली के लिए, उसकी ये ड्यूटी बनती है कि ऐसा न्यूट्रिशियस खाने की वो सिलेक्शन करे कि सबको इम्यूनिटी मिले, एक अच्छा न्यूट्रिशियस फूड मिले, सबको पूरे पोषक तत्व अच्छी तरह से मिले, जिससे घर में बीमारियां कम से कम हों। और आंवला हमारी उन्हीं हेल्दी सिलेक्शंस में से एक है। आंवले के जितने गुणगान गाए जाएं उतने कम हैं। आंवला हेयर फॉल को रोकता है, बालों को काला करता है, हमारी आइज़ की रोशनी को बढ़ाता है। इसमें विटामिन सी भरपूर होता है। It is the richest natural source of vitamin C. इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं, इसमें इम्यूनिटी बूस्टिंग प्रॉपर्टीज़ होती हैं। ये आइज़ की मसल्स को स्ट्रॉन्ग बनाता है, कैटरैक्ट को प्रिवेंट करता है। आंवला में एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ होती हैं, जिससे कि इन्फ्लेमेशन कम होती है, इन्फेक्शन से हमें बचाता है। ये हमारी डाइजेस्टिव हेल्थ को बहुत इम्प्रूव करता है। इसमें बहुत फाइबर होता है, जिससे हमारा मेटाबॉलिज्म इम्प्रूव होता है, कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम ख़त्म होती है। इसमें पेक्टिन होता है जो कि बॉडी के टॉक्सिन्स को ख़त्म करता है। इसके साथ ही ये वेट लॉस में भी हेल्प करता है, क्योंकि ये मेटाबॉलिज्म को इम्प्रूव करता है, जिससे कि ये फैट लॉस में हेल्प करता है। आंवला जूस में एंटीऑक्सीडेंट्स बहुत हाई होते हैं, जिससे कि हमारी बॉडी के टॉक्सिन्स को रिमूव करता है और फैट को टिश्यूज़ में बिल्डअप होने से रोकता है। आंवला से ब्लड में white blood cell count improve होता है, जिससे कि हम वायरल इन्फेक्शन से, फ्लू जैसी बीमारियों से बचे रहते हैं। देखिए बातों ही बातों में हमने सारी गुठलियाँ भी निकाल ली और आंवला मैश भी कर लिया। अब गैस पर एक कढ़ाई रखेंगे और उसमें ये मैश किया हुआ आंवला डाल देंगे। इसके साथ ही जो बॉईल करते वक्त कुकर में पानी थोड़ा इकट्ठा हो गया था वो भी डाल देंगे और आधा किलो चीनी डालेंगे। आंवले के बराबर हमें चीनी लेनी है। आधा किलो आंवला था तो आधा किलो हमने चीनी ली है। अभी हम फ्लेम सिम रखेंगे जिससे कि चीनी मेल्ट हो जाए। अभी आप हाई नहीं करिएगा, नहीं तो कैरामलाइज होना शुरू हो जाएगी। सिम फ्लेम पर हम तब तक इसको रखेंगे जब तक कि चीनी पूरी तरह से मेल्ट हो जाती है। तो सिम फ्लेम पर ही हम इसको खूब अच्छे से मिक्स करेंगे धीमी आंच पर।
ये देखिए, पाँच मिनट बाद चीनी अच्छे से मेल्ट हो गई है। अब आप इसकी आंच थोड़ी सी तेज़ कर दीजिए, मीडियम फ्लेम पर इसको कुक करिए। ये जो झाग आप देख रहे हैं, ये चीनी के कारण है और इनको हम मिक्स करते रहेंगे। चलाते चलाते आप देखेंगे कि झाग पूरी तरह से गायब हो गए हैं। इसी टाइम पर हम इसमें मसाले भी डाल देंगे। इसमें कोई स्पेशल मसाला नहीं चाहिए, हमें नमक डालना है वन एंड हाफ़ टी स्पून, लाल मिर्च डालनी है वन टीस्पून, साथ में डाली है काली मिर्च वो भी वन टीस्पून। तो ये मेज़रमेंट स्पून से डालिएगा, छोटी चम्मच से, ज़रा सी चूक हुई और मसाले तेज़ हो जाते हैं। अब हम फिर से इसको चलाते हुए थोड़ा कुक करेंगे, जिससे ये मसाले भी इसमें अच्छी तरह से मिक्स हो जाएंगे और ये जो इसके झाग हैं ये भी आप देखेंगे मिक्स करने से पूरी तरह से ख़त्म हो जाते हैं। और हमारी जो आंवले की चटनी है ये भी इवनली कुक होती है। तो इसलिए ज़रूरी है कि आप कोई भी डिश बना रहे हों तो समय-समय पर उसको हिलाते चलाते रहिए। दोस्तों, ये जो आंवले की चटनी हमारी बनकर तैयार होगी, इसको बनाने के बाद आप फ्रिज में रखिए एंड ये खूब लंबे समय चलती है, ख़राब होने का इसका कोई सीन नहीं होता है, क्योंकि ये चीनी में पकी है तो ये जैम की तरह या छूंदा जैसे होता है उसकी तरह से ये तैयार हो जाती है। तो अभी कुक करते वक्त तो हम इसको थोड़ा पतला ही रखते हैं, क्योंकि पकने के बाद भी चीनी थोड़ी गाढ़ी पड़ती है। ये देखिए, इस वक्त ये बिल्कुल तैयार है, इसकी कंसिस्टेंसी ध्यान से देखिए, ऐसी हमें रखनी है। तो ठंडे होने तक भी चीनी थोड़ी गाढ़ी पड़ती है। जब ठंडी हो जाएगी पूरी तरह से तब हम एक साफ़ एयर टाइट कंटेनर में इसको भर के फ्रिज में रख देंगे और ये छः महीने भी ख़राब नहीं होती, आप इसको आराम से खाइए। बहुत ही न्यूट्रिशियस आपकी आंवले की चटनी पूरी तरह से तैयार है। बच्चों को पराठे के साथ खिलाइए, जैम के साथ खिलाइए, मट्ठी के साथ खिलाइए। स्टफ़ पराठा आप कोई बना रहे हैं बच्चों के लिए तो सॉस या अचार की जगह आप ये आंवले की चटनी दीजिए। ये टेस्टी भी बहुत होती है और बहुत ही न्यूट्रिशियस होती है, इससे इम्यूनिटी भी बढ़ेगी बच्चों की। आज ही ट्राई करके देखिए और स्वाद लीजिए आंवले की चटनी का।